नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने फिर एक बार मदार का पेड़ लेकर आया हूं। इस मदार के पेड़ को आंकड़े का पेड़ भी कहते हैं, आग का पेड़ भी कहते हैं और बहुत से लोग इसे अकौआ भी कहते हैं। दोस्तों, यह मदार का पेड़, अकौआ का पेड़ एक तरह से जहरीला पेड़ है, लेकिन यह एक आयुर्वेदिक औषधि भी है। अगर हम इस मदार के पेड़ के किसी भी हिस्से को दवाई के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो निर्धारित मात्रा, सीमित मात्रा में उपयोग अगर करते हैं तो यह एक एंटीबायोटिक दवा के रूप में काम करता है। इसीलिए इस मदार के पेड़ के हर एक हिस्से को आयुर्वेदिक औषधि में, होम्योपैथिक में, एलोपैथिक में दवाई के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए इस पेड़ को, इस पौधे को, इसके पत्तों का हार बनाकर बजरंग बली के ऊपर चढ़ाया जाता है शनिवार के दिन। अगर नहीं पहचानते हो तो मैं आपको ये पहचान बता दे रहा हूं कि इसके पत्तों का हार बनाकर हनुमान जी के मंदिर में चढ़ाया जाता है। तो दोस्तों, ऐसे तो यह पेड़ एक पूजनीय पेड़ है, इस पेड़ का पूजा पाठ किया जाता है और इसके फूल भगवान शिव शंकर के ऊपर चढ़ाया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से यह पेड़ जितना पूजनीय है, विषैला है, उतना ही आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भी भरा हुआ है। इसके हर एक हिस्से जैसे पत्ते, फूल, डंठल, छाल सभी औषधि गुणों से भरे हुए हैं। तो आओ दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पेड़ को देखकर पहचान चुके होंगे। तो अब हम इसके आयुर्वेदिक औषधि फायदों के बारे में जानें कि इस पेड़ का कौन सा हिस्सा किस रोग में इस्तेमाल होता है। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो पत्ते हैं, इन पत्तों को अगर तोड़ा जाए या किसी भी हिस्से को तोड़ते हैं तो दूध निकलता है, मदार का दूध। उस मदार के दूध को आप किसी भी प्रकार के जहरीले कीड़ों ने काट लिया हो, जैसे बर्रे है, ततैया है या बिच्छू है, तो उस काटे हुए स्थान पर, यानी डंक मारे हुए स्थान पर आप मदार का दूध लगाइए तो जहर का असर खत्म हो जाएगा, सूजन भी नहीं पड़ेगा। इतना फायदेमंद होता है इस मदार के पत्तों को तोड़ने के बाद जो दूध निकलता है वो।
दोस्तों, इसके दूध को और भी फ़ायदे हैं। अगर किसी का दांत सड़ गया हो, हिलता डोलता हो, कचड़ा हो दांत का तो उस कचड़े को निकालने के लिए आप एक ग्राम मदार के दूध में रुई को डुबाकर उस कचड़े वाले यानी सड़े हुए दांत के पास ऊपर रख दीजिए, वह सड़ा हुआ दांत का टुकड़ा टुकड़ा अपने आप बाहर निकल जाएगा। दोस्तों, बहुत से लोग इधर उधर काम करते हुए कांच गड़ा लेते हैं, शीशा। तो कांच का टुकड़ा भी निकालने के लिए आप इस मदार के दूध को अगर लगाते हैं जहाँ कांच घुस चुका है, धस गया है तो वह कांच भी अपने आप इसके दूध लगने से निकल जाता है बाहर। पुराने जमाने में किसी को कांटा चुभ जाता था तो मदार के दूध को लगाते थे तो कांटा निकलने लगता था। दोस्तों, इस मदार के दूध से आप त्वचा रोग का भी इलाज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए दाद है, खाज है, खुजली है, एक्जिमा है, अकवत है, अपरस है तो आप इसके दूध को आप लगा सकते हो। इसके दूध को लगाने से जो दांत खाज खुजली के कीटाणु होते हैं, वह नष्ट हो जाते हैं और खुजली समाप्त हो जाती है। और हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं दूसरा उपाय जानने के लिए तो मदार के दूध, अगर पाँच ग्राम मदार का दूध है तो पाँच ग्राम शहद मिलाकर फोड़े फुंसी के ऊपर, दांत खाज खुजली के ऊपर, चेहरे में पिंपल से उसके ऊपर आप लगा सकते हैं, फ़ायदा होगा। दोस्तों, धवल रोग होता है, बालों का रोग होता है, चटनिया रोग, उसमें भी आप मदार के दूध को लगाते हैं तो फ़ायदा होता है। और अगर किसी का बाल झड़ रहा है, उड़ रहा है, गंजापन हो रहा है तो उसमें भी आप मदार के दूध को अगर लगाते हैं तो बालों झड़ना, उड़ना रुक जाएगा। अब देखिए दोस्तों, यह पेड़ जहरीला हुआ तो क्या हुआ? लेकिन फ़ायदे भी तो इसके बहुत सारे हैं। लेकिन जो लोग जानते हैं इसके फायदों के बारे में, वही लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और जो लोग नहीं जानते हैं तो इसे जहरीला पेड़ मानकर दूर रहते हैं। और हाँ दोस्तों, इसमें पके हुए पत्ते, पीले पीले पत्ते लेकर अगर उस पत्ते को गर्मा कर उसके अंदर रस निकाल कर दुखते हुए कान के भीतर डालते हैं तो कान का दर्द ठीक होता है। दोस्तों, चोट मोच पे, दर्द पे, सूजन पे आप इसके पत्तों में सरसों का तेल लगाकर गर्माकर अगर बांधते हैं दर्द के स्थान पर तो दर्द से आराम मिलता है। दोस्तों, शुगर वाले इसके एक पत्ते को तोड़कर पाँव के तालू के, पाँव के तालू में रख ले और ऊपर से मोजा पहनकर सो जाए। एक दो हफ़्ता लगातार यह क्रिया करे, उपयोग करे तो उसका शुगर जो है नॉर्मल होने लगे, बिना मेडिसिन, बिना दवा खाए। दोस्तों, इसके जितने भी फ़ायदे बताए जाए बहुत ही कम लगता है। इसके डंटल को जलाकर बीड़ी सिगरेट जैसा अगर पिया जाए तो दमा रोग में फ़ायदेमंद होता है।
और इसके जड़ के छाल को निकाल कर पाउडर बनाकर अगर सड़े हुए, गले हुए घाव के ऊपर भुरभुराया जाए, डाला जाए तो वह घाव सूखने लगता है। और अगर इसके छाल को सरसों के तेल या तिल के तेल में पकाकर तेल बनाकर रख लिया जाए तो उस तेल से आप दर्द के स्थान में मसाज कीजिए तो दर्द ठीक होता है। दोस्तों, इसके और भी फ़ायदे हैं। अगर किसी को बवासीर रोग है तो इसके एक या दो बूंद दूध को एक बतासा के भीतर भरकर चबा चबा कर खाए तो बवासीर का दर्द भी दूर होता है। यह दर्द का इलाज करने वाला एक औषधि का पेड़ है। दोस्तों, कोई पुरुष है, कमज़ोर है, उत्तेजना कमी है, शीघ्रपतन कमी है तो आप इस मदार के जड़ के छाल को निकाल कर पीस कर पाउडर बनाकर, अश्वगंधा के पाउडर के साथ मिलाकर अगर एक एक ग्राम सेवन करते हैं सुबह शाम दूध के साथ में तो शरीर का पौरुख बढ़ेगा, बल बढ़ेगा, स्टेमिना पावर बढ़ेगा, पुरुषों में होने वाले कमज़ोरी दूर होंगे। दोस्तों, इसके और भी फ़ायदे हैं। इसके पत्तों को तोड़कर सरसों के तेल या तिल के तेल में पकाकर रख लीजिए और फिर उस तेल को दांत खाज खुजली एक जमा में लगाइए तो फ़ायदा होगा। दांत खाज खुजली ठीक होने लगेंगे। तो दोस्तों, इस तरह से यह पेड़ औषधि का खान है और इसमें दो वैरायटी होते हैं, दो प्रजाति होते हैं। एक नीला फूल वाला होता है और एक सफ़ेद फूल वाला होता है। ये जो मैं आप लोगों के सामने पेड़ दिखा रहा हूँ, यह सफ़ेद फूल वाला है। इसके फूल सफ़ेद सफ़ेद रहते हैं और जो नीला फूल वाला है, उसका फूल नीला रहता है, बैगनी। और जो सफ़ेद फूल वाला पेड़ रहता है, वह काफ़ी बड़ा पेड़ हो जाता है, लेकिन जो नीला फूल वाला होता है पेड़, वो पेड़ नहीं हो पाता है, वो सिर्फ़ झाड़ी नुमा पेड़ रहता है। और आयुर्वेदिक औषधि के रूप में ज़्यादा करके सफ़ेद फूल वाला ही अच्छा माना जाता है, इसी का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि यह कम जहरीला होता है और नीला फूल वाला ज़्यादा जहरीला होता है। फिर आप फूलों से ही समझ सकते हैं कि जहर का रंग नीला ही होता है। तो दोस्तों, यह पेड़ भारत के हर राज्य में आपको सड़क के किनारे खाली पड़े मैदान भूमि में देखने के लिए मिल जाएगा, या सिर्फ़ बर्फीला स्थान छोड़कर आपको हर एक जगह देखने के लिए मिलेगा, लेकिन सफ़ेद फूल वाला ज़्यादा कर उत्तर प्रदेश में आपको देखने के लिए मिलेगा। और भी जगह होंगे, आपके इधर भी हो सकता है। मैं आपको पहचान करा रहा हूँ, आप पहचान लीजिए। फूलों के रंग से आप अलग अलग जो नीला फूल वाला होता है, वह अधिक जहरीला होता है, और जो सफ़ेद फूल वाला होता है, वह कम जहरीला होता है।
तो दोस्तों, इस पेड़ को लगाना भी नहीं पड़ता है, यह पेड़ अपने आप बरसात के दिनों में पैदा हो जाता है और एक सदाबहार पेड़ है, समझ लीजिए, सफ़ेद फूल वाला। और नीला फूल वाला तो मौसम के हिसाब से सूख जाता है। तो इस तरह से दोस्तों, यह एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि पेड़ है जो आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आया, परिचय कराया। तो चलो इस महत्वपूर्ण जानकारी को हम यहीं अब समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.